प्रथम तहलका न्यूज वियाजाजी टाइकर की दिवार पर चेहल कदमी करते नजर आया है गो बड़ी कवर हम आपको को बता दे जो धरम नगरी हरीध्वार से आ रहा है जहां हरीदवार के रिहाईशी इलाके में एक बार फिर गुलदार देखा गया है आपको बता दे कि कलोनी में गुलदार दिखने के बाद थानिय लोगों में देहशत का माहौल है तो आपको बता दे कि कलोनी में लगे CCTV केमरे में जो है वो गुलदार जो है वो चहल कदमी करते हुए नजर आ रहा है इसक्षक की बड़ी कबर हम आपको बता दे जो हरिद्वार से आ रही है जहां रिहाईशी इलाके में एक बार फिर गुलदार देखा गया है आपको बतादे की रिहाईशी इलाकों में जंगली जानवर की गुसने का सिलसिला लगातार चारी है और धर्मनगरी हरीद्वार के रिहाईशी इलाके में एक बार फिर गुलदार जो है वो नजर आया है और धर्मनगरी हरीद्वार से इस वक्त की बड़ी कबर हम आपको बता दे जी हाँ धर्मनगरी हरीद्वार से इस वक्त की बड़ी कबर आ रहे हैं आपको बता दे कि हरीद्वार के रिहाईशी इलाके में एक बार फिर गुल्दार देखा गया है आपको बता दे कि रिहाईश कलोनी में गुलदार की चो तस्वीरे हैं वो सामने आई है आपको बता दे कि राजा जी टाइगर रिजर्म की दिवार पर चहल कदमी करते नजर आया है गुलदार इस वक्त की बड़ी ख़वर हम आपको बता दे जो धरम नगरी हरीद्वार से आ रहा है जहां हरीद्वार के रहाईशी इलाके में एक बार फिर गुलदार देखा गया है आपको बता दे कि कलोनी में गुलदार दिखने के बाद थानिये लोगों में देशत का माहौल है तो आपको बता दे कि कलोनी में लगे सीसी टीवी कैमरे में जो है वो गुलदार जो है वो चहल कदमी करते हुए नजर आ रहा है, बड़ी खबर हम आपको बता दें, जो हरीद्वार से आ रही है, जहां रिहाईशी इलाके में एक बार फिर गुल्दार देखा गया है, आपको बता दें कि रिहाईशी इलाकों में जंगली जानवर की गुस्री का सिलसिला लगातार चारी है, और धरम नगरी हरीद्वार के रहाईशी इलाके में एक बार फिर गुल्दार जो है, वो नजर आया है,